नमस्का दोस्तों आपका स्वागत है और Global Elevator Academy के इस चैनल में हम आज कुछ questions लेंगे जो हमारे students या वाकी लोग जो course करना चाहते हैं वो हमसे पूछते हैं तो चलिए उन questions को लेते हैं और उनके answer देने के कोशिश करते हैं और आशा है आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा नहीं किया है तो प्लीज कर दे और लाइक भी कर दे वीडियो को और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर दे तो चलिए शूर करते हैं सबसे पहले जैसे आपको बदाया कि यह जो पर्टिक्लर कोर्स है इसका नाम है बेसिक एलिवेटर नॉलेज्च यह ऑनलाइन हमने वर्ड इसलिए आड़ किया है क्योंकि हमारा अभी फिलाहल जो है हम लोग इसको ऑनलाइन पढ़ा रहे हैं काफी सारे लोग हम से बिखते हैं what is this course all about तो basically आप जानते हैं कि लिफ्ट इंडस्ट्री है लिफ्ट इंडस्ट्री हमेशा growing इंडस्ट्री है बहुत सारी डिमांड रहती है यहां पर skilled लोगों की तो unfortunately लिफ्ट इंडस्ट्री में बहुत जादा कोई training organized training की बहुत जादा ऐ लिए हमने यह courses शुरू किये हैं जिसमें की पहला हमारा यह course है basic elevator knowledge का और सारे बहुत सारे और भी course हम लोग launch करने जा रहे हैं तो वैसे तो यह लोग हमसे पूछते हैं कि वही यह course क्या क्यूं करें और इसके क्या फायदा होगा हमार को तो सबसे बड़ा फायदा यह कि आपकी जब knowledge बढ़ेगी skill बढ़ेगी तो आपकी value बढ़ती है value बढ़ती है तो आपकी income बढ़ती है और आप अगर नौकरी कर रहे हैं तो आपकी company में आपको अच्छा आपका reputation बनेगा आपको recognize किया जाएगा आपकी company में तो और online पढ़ने का खायदा पुछते हैं लोग हमसे कि online करने से क्या होता है online करने से आप अपने समय में इसको पढ़ सकते हैं बहुत ज़्यादा यसे को restriction नहीं रहता time का अगर आप working है तो शाम को आके इसको पढ़ सकते हैं देख सकते हैं बहुत सारे video आपको मिलेंगे वो देख सकते हैं quiz मिलेंगे वो आप कर सकते हैं अपने time में तो enjoy कर सकते हैं learning भी होईगी enjoy भी होगा आपका जो daily का काम है work है वो disturb नहीं होगा रात को दिन में कभी भी 24 वाई 7 जब भी आपको time मिले 1 घंटा 2 घंटा आप मिकाल सकते हैं और यह किसको करना चाहिए लोग हम करने को सब लोग कर सकते हैं विशेश रूप से हमने जो यह course बनाया है यह नए लोगों को ध्यान में रखके बनाया है जो बिल्कुल नए हैं जिनको भी जानकारी नहीं है बट ऐसा देखा गया कि जब यह course हमने किया तो बहुत सारे experience लोगों ने भी इसको किया जो already आया था यह course का duration क्या है हम लोगों ने ऐसा estimate कि अच्छा इस पर लगाएंगे तो आपको बहुत अच्छा skill मिलेगा इससे knowledge मिलेगा और learn कर पाएंगे आप बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो इसको कम में कर लेते हैं 50 hours 40 hours बड़ आप मेरे हमारी recommendation यह है कि आप इसको जलबाजी enjoy करें कई लोग यह भी क्याते हैं कि अगर 100 hours में नहीं हुआ तो क्या होगा तो वैसे तो course ज्यादा तर लोग 100 hours में करी लेते हैं फिर भी अगर आपको particularly ऐसा लगता है या हुआ आपके साथ ऐसा कि नहीं कर पाए हैं तो हम बहुत ज्यादा ऐसे rigid नहीं है इसके पीछे हम जरूर उसको extension देंगे आपको और case to case basis में आप हमसे contact करेंगे तो हम आपको उसमें extend कर देंगे उस hours को अब कई लोग करते हैं कि यह course design किस ने किया instructor कौन है इस course के तो इसमें दो लोग mainly involved है अरुनागरवाल और राजपार की दोनों लिफ इंडास्ट्री से हैं और अच्छा उनका experience है इंडास्ट्री में 30-35 years का experience है और यहां देख सकते हैं थोड़ा सा हमने उनकी background आपको दिया है कोने और काफी उनने काम किया इनके साथ तो आपको practical experience मिलेगा खाली theory theory की बात नहीं करते हैं हम आपको जो practical knowledge है वो भी आपको इसमें दी जाएगे methods क्या है इसमें learn करने के तो आपको इसमें theory मिलेगी आपको text मिलेगा पढ़ने के लिए आपको वीडियो मिलेंगे assessment test होगा आपको quiz मिलेंगे आपका skill test होगा online और आपको live classes इसमें मिलेंगी कि आप कोई doubt है तो आप जब live class होगा तो आप one to one में नुकुल अपने सामने इसको पूछ सकते हैं और आपको जवाब मिलेगा उसका इसमें topic क्या cover है इस particular basic elevator course में तो वो आपको थोड़ा सा idea देते हैं इसमें मुटे मुटे पांच module है कुछ module अभी हमारों को ऐसा है कि हम add करेंगे और इसमें तो यह module हैं सारे हमारे पास यह module आपको मिलेंगे इनके पर वीडियो भी कुछ है हमारे यह वीडियो कुछ है जर्नल जो हमने यूट्योब पर डाले में हैं अभी और कुछ वीडियो हैं जो यूट्योब पर नहीं मिलेंगे आपको प्राइवेट वीडियो हैं वो जो कॉर्स जब अन्रोल आप करोगे तो तब आपको वो वीडियोज special वीडियो हैं वो लंबे थोड़े हैं इनसे यह introduction वीडियोज हैं सारे मल्यूज के वो आपको मिलेंगे फिर कि आपने अच्छी तरह इसको कोर्स को किया knowledge लिया और हम लोगों क्या पूरा placement cell है हम लोगों आपको help करेंगे जॉब लेने में कुछ लों कहते हैं कोई guarantee है क्या guarantee तो अब आपको मालूमी है कैसे दी जा सकती है ultimately तो यह आपकी skill के उपर आपकी knowledge के उपर आपके company के उपर जो company आपको employ करना चाहती है उसके पर और वो अपने employer को दिखाएंगे तो जरूर उसका बहुत अच्छा effect पड़ता है और particularly global elevator academy से certificate है आपके पास तो सब को पता है कि भई हो जो certificate है वो बहुत मुश्किल से मिलता है और बड़े test लेके ही मिलेगा वो आपको अगर आप 80% नहीं लाएंगे test में तो वो certificate आपको न जी मैं नौकरी नहीं कर रहा हूं अभी मेरे पास कोई काम नहीं है मेरे पास पैसे नहीं है तो कैसे करूं क्या मैं आपकी फीज जो है स्टार्मेंट में दे सकता हूं अब यह सवाल थोड़ा सा मुश्किल होता है हम नहीं समझते कि कैसे इसको जवाब दें वर फिर भी हम पूरी कोशिश करेंगे, अगर कोई individual cases ऐसे हैं, जहां पर आपको लगता है कि वहीं, आपको fees देने में तक्रीफ हा रही है, तो किरपया जरूर हम से बात करें, हम जहां तक संभव होगा, आपकी मदद करेंगे, और इसको solution निकालेंगे, पिशना करेंगे, अनलाइन कोर्स मे अन्रोल कैसे करें, तो वो पूरा आपको website पर जाना पड़ेगा, अभी मैं website आपको दिखा दूँगा, website पर जाके आप उसको login करें, अपना login बनाएं, और उसमें फिर वो course आप select करें, और फिर आप उसमें अपना course आपको online आपको मिलेगा, और सारी instruction आपको उसके साथ मि मिलेंगी, सब कुछ चिंता करने की बात नहीं है, आपने mobile से, आपने computer से, आप अराम से उसको कर सकते हैं, How much time do I need to plan for a study each week? कई लोग हम से यह पूछते हैं कि हर अफते में मेरे को कितना समय देना पड़ेगा इसको पढ़ाही करने के लिए, तो वो आपको एक घंटा पर डे भी दे सकते हैं, 16 से 18, 20 घंटे पर week भी दे सकते हैं, वो जैसा आपका schedule बनता है, लेकिन fix schedule बना लें, अगर आप बोलते हैं कि भी एक घंटा रोज देना तो एक घंटा रोज दीजे, कोई बात नहीं है, चाहे उसमें फिर एक घंटा रोज देंगे और ह 25 दिन लगेंगे, कोई बात नहीं, बड़ आप सिखेंगे तो सजी ना, कुछ शुरू तो कीजिए, action तो लीजे, कई लोग कहते हैं कि जो online course है, वो हमें तभी मिलेगा, तभी देख सकते हैं उसको हम जब आप unroll हैं, जितने दिन के लिए वो चल रहा है, yes, normally ऐसे ही होता है online course आपको हमेशा के लिए नहीं मिल सकता, तो आपको अगर जैसे 100 दिन के लिए हम लोग अभी initially देंगे आपको, अगर बाद में आपको लगता है कि आपको थोड़ा और समय चाहिए, तो आप request करेंगे, तो आपको दिया जा सकता है, इसमें बहुत ज़्यादा rigid नहीं है हम लोग कोशिश करें कि सौमटे में खतम करने और फिर भी बाद में भी अगर आपको ऐसा लगता है, कभी आपने revise करना है, कभी कुछ करना है, तो हमसे बात करें, वो आपको दिया जा सकता है, ultimately हमारा target ये ही कि आप सीखें, learn करें, तो मैं तो सिरफ गई लोग पुछने ही, मैंने तो high school भी पास किया है, सिरफ तो क्या मैं इस course को कर सकता हूँ, बिलकुल कर सकते हैं, ये course ही हमने ऐसे बनाया है, कि आपने, आपको थोड़ा Hindi English पढ़नी आनी चाहिए, बोलना आना चाहिए, और दसमी पास वो तो अच्छा ही है, आराम से कर सकते हैं, आपको ही समस्या नहीं है, इसमें लोग कहते हैं कि हमें कुछ equipment चाहिए, special online course करने के लिए कुछ भी नहीं चाहिए भी आपको, you just need a mobile और a laptop और a computer, आपके बास internet connection होना चाहिए, अच्छा सा speed वाला और उसके अंदर chrome, safari, firefox या internet explorer, कोई भी आपक धर बैट के कहीं भी travel में, गाड़ी में यह course कर सकते हैं, अब इसके अलावा हमने कोशिश किया कि काभी सारे questions आपको answer किये हैं, बट फिर भी आपके दिमाग में कोई question हो, तो आप हमें इस number पे WhatsApp कर सकते हैं, और हमारा number screen पे भी flash कर रहा है, और यह email भी है, अगर email करना चा आपको काफी हद तक ही एक course के बारे में clarity आ गया होगा, तो thank you for your time, keep watching and please remember to share with your friends, और subscribe तो आपने करी दिया होगा, चलिए, मिलते हैं फिर अगले वीडियो में और course में, thank you, bye bye, take care